शिक्षा पोर्टल पर छात्र यदि आधार eKYC नहीं करेंगे तब इन्हें छात्रवृत्ति की राशि प्राप्त नहीं होगी। और इस संबंध में आदेश डीपीआई के द्वारा पूर्व में भी जारी कर दिए गए थे और वर्तमान में भी यदि हम देखें तो लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा 16 दिसंबर 2022 को आदेश जारी किया गया, जिसमें बताया गया कि प्रदेश की जितनी भी शासकीय और अशासकीय संस्थाएं हैं, इनके समस्त कक्षा 9 से 12 तक के जो छात्र हैं, इन्हें अपनी eKYC, Aadhaar eKYC जो कि शिक्षा पोर्टल पर हो रही है वो कराना अनिवार्य है और तभी इनकी प्रोफाइल अपडेट होगी और छात्रवृत्ति स्वीकृति का कार्य किया जाएगा संस्थाओं के द्वारा। और यदि छात्र आधार eKYC नहीं कराते हैं तब वे छात्रवृत्ति से वंचित हो जाएंगे। साथ ही हम इसमें देखें तो कुछ छात्रों के प्रश्न आ रहे थे कि सर हमने बैंक में अपनी eKYC करा लिया है, तो इस प्रक्रिया को समझना जरूरी है। बैंक में जो eKYC होती है, जो कि आप अपने बैंक खाते से आधार को लिंक करते हैं, वो एक अलग प्रक्रिया है, जबकि वर्तमान में जो आधार eKYC हो रही है छात्रों की, वो शिक्षा पोर्टल पर हो रही है, जिसमें देखा जाता है कि जो आधार में छात्र की डिटेल अंकित है वही डिटेल शिक्षा पोर्टल पर भी छात्र की अंकित है। इसमें छात्रों को वेरीफाई किया जाता है कि आधार में और शिक्षा पोर्टल पर जो छात्र प्रदर्शित हो रहा है वो एक ही छात्र है। तो यहाँ पर स्पष्ट कर लें कि बैंक से जो eKYC है वो एक अलग प्रक्रिया है, जबकि शिक्षा पोर्टल पर जो eKYC होगी वो एक अलग प्रक्रिया है। तो समस्त छात्रों को, जो कक्षा 9 से 12 तक के छात्र हैं, इन सभी छात्रों को अपनी आधार eKYC शिक्षा पोर्टल पर कराना अनिवार्य होगा। साथ ही इसमें बता दें, एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु दिया गया है कि जब इनकी प्रोफाइल अपडेट होगी, छात्रों की जो प्रोफाइल अपडेट होगी, इसमें बैंक खाता वही फिल करें जो कि छात्र का स्वयं का हो, साथ ही इनके बैंक खाते आधार से लिंक हो। स्पष्ट निर्देश इसमें दिए गए हैं कि आधार लिंक सीट बैंक खाते में ही इनकी जो छात्रवृत्ति की राशि है इसका भुगतान किया जाएगा। तो छात्रवृत्ति का भुगतान केवल तभी किया जाएगा जबकि छात्र की आधार eKYC हो जाए। इसके उपरांत छात्र की जो प्रोफाइल है इसे अपडेट करना है और अपडेट कर लेने के उपरांत इनकी छात्रवृत्ति स्वीकृति का कार्य किया जाएगा। और उक्त कार्य के लिए जो समय सीमा इसमें निर्धारित की गई है वो है 5 जनवरी 2023, अर्थात 5 जनवरी 2023 तक समस्त छात्रों को अपनी आधार eKYC कर लेना है। इसके उपरांत संस्थाओं के द्वारा इनकी प्रोफाइल अपडेट कर छात्रवृत्ति स्वीकृति की कार्रवाई की जाएगी। इसके अतिरिक्त इसमें बताया गया कि यदि कोई पात्र छात्र छात्रवृत्ति से वंचित हो जाता है तब इसका संपूर्ण उत्तरदायित्व संबंधित का होगा। और आधार eKYC कैसे करें, जब आधार eKYC हो गई इसके उपरांत इसका वेरिफिकेशन कैसे करना है शासकीय संस्थाओं के द्वारा और अशासकीय संस्थाओं के द्वारा, इस संबंध में सभी वीडियो चैनल में अपलोड किए जा चुके हैं और इन वीडियोस की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो विशेष रूप से जो अशासकीय संस्थाएं हैं वे देख सकते हैं कि किस लॉगिन आईडी से लॉगिन करके आपको छात्रों की जो आधार eKYC है इसे वेरीफाइड करना है। ये थी आधार eKYC के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।